गोरखपुर जिले में रविवार को तीन नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शहरी छेतर के कैंट थाना छेतर में दो और ग्रामीर छेतर के सरदार नगर में एक कोरोना संक्रमित मरीज मिला है वहीं बियारडी मेटकल कॉलेज गोरखपुर में एक तिरपन वर्षिय वक्ति की मौत हुई है इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 21,470 हो गई है इन में 3068 की मौत हो चुकी है 21,084 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि एक्टिव केस 20 हो गए हैं इस संबंद में CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशे साउधानियों को ब पालन अपने और अपने परिवार को बनाएं स्वस्थ और सुरक्षित CMO डॉक्टर सुधाकर प्रसाथ पांडे ने बताया कि इस विमारी से बशने के लिए विशे सतर्वता बरत्ती होगी क्योंकि इसका वाइरस ठंड में जाद आसर करता है इस दिये लोगों को भीडभा करता है